जय हिंद दोस्तों, MONKEYPOX INDIA में दस्तक दे चुका है। चार कंफर्म केस इंडिया में मिल चुके हैं, दो केस दिल्ली में मिले हैं और जो केस मिले हैं उनकी हिस्ट्री जो है फॉरेन में ट्रेवल की नहीं है, इसलिए चिंता का विषय बना हुआ है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने PUBLIC HEALTH EMERGENCY डिक्लेयर कर दिया है MONKEYPOX DISEASE को। PUBLIC HEALTH EMERGENCY डिक्लेयर करने से कंसर्न एक बेनिफिट ये है कि लोग PANIC नहीं हो पाएंगे, प्रिकॉशन लेंगे, कंसर्न जारी करेंगे लेकिन PANIC नहीं होंगे। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसे PUBLIC HEALTH EMERGENCY इसलिए भी डिक्लेयर किया है क्योंकि कोरोना में जिस तरीके से WHO ने, ने पेंडेमिक डिक्लेयर करने में देरी की थी, पूरे वर्ल्ड में क्रिटिसाइज हुआ था और डिजीज इतना फैल गया, तो उस क्रिटिसिज्म से बचने के लिए और लोगों को अलर्ट करने के लिए पहले से ही PUBLIC HEALTH EMERGENCY डिक्लेयर कर दिया है। तो क्या है MONKEYPOX DISEASE? पहले तो ये है कि ये कोई नया बीमारी नहीं है, ये 1970 की बीमारी है जो फर्स्ट टाइम जो है CONGO में डायग्नोस किया गया था और उसके बाद छुटर पुटर केस जो है अफ्रीका के देशों में आते गए। लेकिन सबसे मेजर आउटब्रेक इसका हुआ है 2003 में अमेरिका में, अफ्रीका से बाहर अमेरिका में 2003 में इसका मेजर आउटब्रेक हुआ था। अभी तक जो है चौदह हज़ार पाँच सौ तैंतीस कन्फर्म केस MONKEYPOX के पूरे वर्ल्ड में आ चुके हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इस बीमारी से डरने और घबराने की इसलिए नहीं है ज़रूरत क्योंकि अभी तक केवल और केवल पाँच लोग ही इससे डेथ, कन्फर्म डेथ डिक्लेयर किए जा चुके हैं, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा PANIC की भी ज़रूरत नहीं है। और इस बीमारी का सिम्टम्स क्या है? फीवर, फटीग, थकावट, सर दर्द, शरीर में सूजन, रैशेस, स्किन में सेप्सिस हो जाता है, इंसेफेलाइटिस का भी डर है और आँख वगैरह में अगर को, को, कॉर्निया वगैरह को अगर इन्फेक्टेड कर दिया MONKEYPOX तो ब्लाइंडनेस भी हो सकता है। लेकिन डेथ रेट इसमें बहुत ही कम है, इसलिए बहुत ज़्यादा इसमें PANIC होने की भी ज़रूरत नहीं है। दूसरा, इंडिया में कंफर्म केस तो मिल रहे हैं लेकिन person to person trans, transmission जैसा कोरोना में होता है वैसा नहीं है। बहुत क्लोज कांटेक्ट होगा या तो एनिमल से ह्यूमन में या ह्यूमन टू ह्यूमन अगर बहुत क्लोज कांटेक्ट होगा, स्वेटिंग, ब्लड, फ्लूइड, म्यूकस वगैरह अगर बहुत ही ज़्यादा कांटेक्ट में आएंगे तब ये डिजीज़ फैलने का डर है। अदरवाइज़ ऐसा नहीं है कि मतलब दो फीट, तीन फीट, चार फीट के डिस्टेंस में रहने से, छींकने खांसने से बीमारी फैल जाएगी, ऐसा इशू इसमें नहीं है। तीसरा, दूसरा सबसे बड़ा बात, इंडिया में इतने कंसर्न इसलिए भी ज़्यादा नहीं है क्योंकि MONKEYPOX का जो सिम्टम्स है वो 1980 से पहले की एक बीमारी थी SMALL POX, उस बीमारी के अगेंस्ट में मैसिव वैक्सीनेशन ड्राइव किया गया था। वो बीमारी जो है 1977 में ही भारत से जो है वो विलुप्त हो गई, ऐसा डिक्लेयर कर दिया गया था। तो 1977 से पहले 1980 के आसपास के दशक में मैसिव वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो इंडिया में चला था, इसलिए जो 40 से ऊपर, 45 से ऊपर की आबादी आज के डेट में इंडिया में है वो SMALL POX की वैक्सीनेशन होने के कारण पूरा एक तरीके से इम्यून, तो वो बीमारी, वो, वो पॉपुलेशन जो है हमारा लगभग 75% है देश की आबादी का, 75% आबादी जो है इम्यून है।
रिमेनिंग जो पॉपुलेशन है उसमें ट्रांसमिशन के चांसेस भी बहुत कम हो जाते हैं, लेकिन फिर भी प्रिकॉशन इसमें रखना ही है। और अमेरिका में जो बीमारी फैली हुई है उसके लिए जो मेडिसिन चल रहा है वो भी SMALL POX के वैक्सीनेशन और जो भी सिम्टम्स हैं, सिम्टम बेस जो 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 सिम्टम्स इस बीमारी के आते जा रहे हैं, जैसे fever, headache, rashes, encephalitis, back pain, muscle pain, ये सब सिम्टम्स बेसिस पे मेडिसिन चल रहा है। इंडिया अभी फिर भी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, डेवलप कंट्रीज़ हैं अमेरिका और यूरोप के, उनसे बहुत ही पीछे है, फिर भी प्रिकॉशन रखने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा तो आउटब्रेक स्पेन में हुआ है, तीन हज़ार से ऊपर केस हैं। यूएस में दो हज़ार तीन सौ सोलह, जर्मनी दो हज़ार एक सौ इक्यानवे केसेस, और ऐसे इंग्लैंड, फ्रांस वगैरह में केसेस ज़्यादा है। वहाँ पे ज़्यादा इसकी अफरा तफरी मची हुई है। इंडिया जैसे देश में जितनी जनसंख्या है उस हिसाब से अभी जो केस आया है वो अलर्ट तो जारी करता है, लेकिन बहुत PANIC होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, इंडिया दो कर सकता है, test drive, massive test drive, मतलब जो है अगर सिम्टम्स दिखता है पब्लिक अलर्ट कर देने से तो टेस्टिंग फैसिलिटी जो है दुरुस्त रखें। स्ट्रिक्ट क्वारंटाइन, मतलब जैसा कोरोना में इनिशियल जो कोरोना आउटब्रेक हुआ था उसमें जैसा क्वारंटाइन का प्रोविज़न था वैसा क्वारंटाइन कर सकता है। और तीसरा ये कर सकता है कि SMALL POX की जो वैक्सीनेशन की प्रक्रिया है उसको अलर्ट पे जारी कर सकता है, ताकि अगर आउटब्रेक आता है तो SMALL POX की वैक्सीनेशन को, जैसे कोरोना का वैक्सीनेशन चल रहा है उस वैक्सीनेशन के तर्ज पे आगे हम आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए बहुत PANIC होने की ज़रूरत नहीं है। और WHO ने भी अपनी एडवाइजरी में यही जारी किया है कि PANIC ना होकर के प्रिकॉशन और कंसर्न ज़रूरी है। Thank you, thank you very much for discussion.